बहुपदों का अर्थ व उनके प्रकार। आज हम सीखेंगे बहुपदों यानी polynomials का अर्थ और बहुपदों के प्रकार। आपने अपनी पिछली कक्षा में पदों के बारे में पढ़ा होगा। आइए इसे संक्षिप्त में समझें। चर तथा अचर के संयोजन से पद बनते हैं, जैसे आठ एक्स तीन ए बी। मान लीजिए एक गमले में ए फूल हैं और दूसरे गमले में पहले के दो गुने फूल हैं, तो दूसरे गमले में कितने फूल होंगे? पहले गमले में फूल बराबर ए, दूसरे गमले में फूल बराबर ए गुना दो बराबर दो ए। यहाँ पर दो ए एक पद है जो दो और ए के गुना से बना है। आइए अब हम बहुपदों व उनके प्रकारों के बारे में पढ़ें। इस वीडियो में हम एक पद यानी monomial, द्विपद यानी binomial, त्रिपद यानी trinomial और बहुपद यानी polynomial की पहचान करना सीखेंगे। उदाहरण एक, सोनू, मोनू, पिंकी और रिंकी चार भाई बहन हैं। इनके चाचा जी इनके लिए मेले से कुछ पकवान लेकर आए। चारों बच्चों ने अपनी पसंद के अनुसार पकवान चुन लिए। उन्होंने निम्न प्रकार से पकवानों का चयन किया। सोनू दो समोसे, मोनू चार जलेबी, तीन पेड़े, पिंकी दो लड्डू, एक समोसा, चार जलेबी, रिंकी दो लड्डू, एक समोसा, चार जलेबी, पांच पेड़े। इन पकवानों को पदों के रूप में दर्शाएं। यहाँ हम समोसे को एस से, जलेबी को जे से, पेड़ों को पी से और लड्डू को एल से दर्शाते हैं। सोनू दो एस, मोनू चार जे तीन पी, पिंकी दो एल एक एस चार जे, रिंकी दो एल एक एस चार जे पांच पी।
अब जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं, सोनू के पास एक, मोनू के पास दो, पिंकी के पास तीन और रिंकी के पास चार प्रकार के पकवान हैं। इसी प्रकार एक पद वाले व्यंजक एक पद यानी monomial कहलाता है। वह व्यंजक जिसमें दो पद हों और वे असमान हों, द्विपद यानी binomial कहलाता है। वह व्यंजक जिसमें तीन पद हों, त्रिपद यानी trinomial कहलाता है। वह व्यंजक जिसमें एक या एक से अधिक पद हों, बहुपद यानी polynomial कहलाता है। तो बच्चों, आज हमने सीखा बहुपदों का अर्थ और बहुपदों के प्रकार। अगली वीडियो में हम कुछ उदाहरणों से इसे और अच्छे से जानेंगे। धन्यवाद।